दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway immigration services से। ब्रॉडवे की तरफ से हमने स्टार्ट किया A2E academy, जो आपको IELTS coaching देगी घर बैठे। सो आपको कहीं ट्रैवल करने की जरूरत नहीं है। टीचर 1-to-1 आपके साथ लाइव बैठेंगे, आपके क्वेश्चन, डाउट्स, कंफ्यूजन और प्लस the training वो आपको घर पे प्रोवाइड की जाएगी। इमीडिएटली रजिस्टर्ड करें दिए गए नंबर पे 9216780780। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway immigration services से। लगातार कोशिश होती है इस चैनल के जरिए CANADA STUDY VISA को लेके हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ शेयर करते रहें। सो जैन के रिजल्ट जो कि कॉन्टिन्यूसली आ रहे हैं और बहुत अच्छे और कम टाइम में आ रहे हैं, मतलब presently it's in even some cases 1 month और मैक्सिमम 45 to 60 days के अंदर। बट इसके बीच में एक नई स्टोरी कल की चल पड़ी, आज की चल पड़ी है, कल की चल पड़ी कह लो, कि नेट के ऊपर कि CANADA के इंटरव्यूज़ की, कि CANADA में इंटरव्यूज़ आ रहे हैं। तो क्या सच में इंटरव्यूज़ आ रहे हैं? तो पहले तो मैं ये बता दूं दोस्तों कि CANADA में इंटरव्यू का बहुत ही कम चलन है। कभी भी CANADA बहुत ज़्यादा इंटरव्यू नहीं हुए हैं। आज से पहले भी, आज से 2-3 महीने पहले भी ये कॉन्सेप्ट शुरू हुआ था, जिसमें कुछ कॉल्स आई थी और उसके बाद फिर ख़त्म हो गई थी स्टोरी। अभी भी ऐसा सिर्फ सुनने को मिला है मुझे इसी YouTube के ऊपर। Personally we didn't received any notification. हमारी भी 100-150 फाइल इस टाइम EMBASSY में होगी, बट किसी बच्चे को ऐसा कोई नोटिफिकेशन हमें रिसीव नहीं हुआ। तो अगर ये इंटरव्यू होंगे भी तो बहुत कम लेवल पे होंगे, अगर होंगे भी तो टेलीफोनिक होंगे जैसे पहले हुए थे। इसको ये मान के चलें कि ये बहुत बड़े लेवल पे होने वाले हैं, इसकी प्रोबेबिलिटी कम है। और मोस्टली जिन बच्चों ने CANADA अप्लाई किया है they are with IELTS, तो उनको घबराने की जरूरत नहीं है। जो आपके प्रोफाइल में लगा है उसी के रिलेटेड वो पूछेंगे, और अगर आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं तो कोई मुश्किल नहीं होगी। लेकिन CANADA के अंदर एक चीज जरूर शुरू हुई है, that is fairness check. Fairness एक लेटर नोटिफिकेशन आपको आता है जीसीकी के अंदर, और उसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम दो लोगों को हो रही है। एक, जिन्होंने इंग्लिश के टेस्ट फेक लगाए हैं। ऐसा बहुत सारा मार्केट में ट्रेंड है कि रिजेम्बलेंस फेस वाले से बंदा टेस्ट करवाता है और वो टेस्ट लगा देता है, और जो आप IELTS सर्टिफिकेट अटैच करते हो, PTE attach करते हो, उसमें अपनी फ़ोटो लगा देते हो। तो उसके ऊपर 100% वेरिफिकेशन शुरू हो चुकी है, तो वो तो चेक हो ही रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। दूसरा, वो जिन बच्चों का सीन ऐसा है कि वो रहने वाले किसी और स्टेट के हैं और उनकी डिग्री किसी और स्टेट की है, तो उनकी डिग्री को लेके भी ये इश्यूज शुरू हुए हैं। तो ये दो चीज़ों के क्रॉस चेक मेजरली शुरू हो चुके हैं। IELTS PTE को लेके मैंने आपको बता दिया, और इसके अंदर वही सिचुएशन होती है, अगर आप प्रूव नहीं करोगे तो आपको बैन लग सकता है। और जो डिग्री दूसरी स्टेट की है, अगर कोई बच्चे का ऐसा सिनारियो है तो उसे घबराने की जरूरत नहीं है। आपको करना क्या है कि अपनी डिग्री का वेस करवा के रखें। वेस होता है WES, वेस सर्विसेज। आप इसी YouTube पे सर्च कर सकते हैं, गूगल पे सर्च कर सकते हैं, वर्ल्ड एजुकेशन सर्विसेज। ये हर एक कंट्री की एक बॉडी होती है, यूके के अंदर भी नेरिक के नाम से है, जो इंटरनेशनल डिग्रीज को असेस करती है कि वो CANADA के इक्विवेलेंट डिग्रीज हैं।
तो आप अपनी डिग्री का वेस, जिसकी फीस अराउंड 15,000 के आसपास है, वो आप करवा के रख सकते हैं। अगर ऐसे केस में CANADA आपको इस चीज़ के कारण ऑब्जेक्शन करता है तो आप वो वेस्ट सर्टिफिकेट अगर एज ए एविडेंस देंगे तो उसे माना जाएगा और आपको कोई बैन की सिचुएशन उसमें नहीं होगी। ये आप डिग्री को लेके सेफ यार्ड यूज़ कर सकते हैं। और IELTS PTE अगर आप फेक लगा के निकलने की कोशिश कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा नहीं चलेगा। Canada checking each and every document nowadays. Interviews को लेके मैं अभी ना तो हाँ करता हूँ ना ना करता हूँ। हो सकता है किसी के आई हो, हमारी अभी तक नहीं है, आएंगी तो ज़रूर मैं कल परसों अगर कुछ भी ऐसा होता है तो I will let you know. But ये इंटरव्यू कोई बहुत बड़े लेवल पे नहीं आएंगी, that is very much sure, क्योंकि CANADA में जितने नंबर ऑफ एप्लीकेशन लगते हैं उनके पास इतना स्ट्रक्चर ही नहीं है कि वो इतने लोगों को इंटरव्यू कर सकें। और इंटरव्यूज़ अगर इक्का दुक्का आती हैं तो not to worry, अगर आपका केस फेयर एंड फाइन है तो उसी के रिलेटेड ही पूछा जाएगा और निश्चिंत होकर आप CANADA जा सकते हैं। तो CANADA अप्लाई करने से इस चीज़ से बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये इंटरव्यू की न्यूज़ या खबर ये पहली बार नहीं चली है, इससे पहले भी आज से 4-6 महीने पहले भी ये चीज़ें हो चुकी हैं। सो बहुत लंबे टाइम तक नहीं चलती चेंजेस, टेम्पररी आती हैं, कुछ क्रॉस चेक्स के लिए आती हैं, अगर उनमें से कुछ मिले तो फाइन, नहीं मिले तो फिर वो आगे चलती हैं। तो उसके लिए ज़रूर प्रिपेयर्ड ज़रूर रहना चाहिए इंटरव्यू के लिए। बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको प्रोफाइल की पूरी होनी चाहिए ताकि आप कोई भी इन्फॉर्मेशन आपके प्रोफाइल के रिलेटेड पूछी जाए तो वो आप मिस ना करें या उसमें कोई गलती ना करें। इस चीज़ का ध्यान तो आपको ज़रूर रखना होगा। जिन्होंने अपने SOPs लगाए और ख़ुद नहीं बनाए वो बच्चे ध्यान से अपने आप SOPs को पढ़ें और समझें, क्योंकि आप सेम SOP उस टाइम बोल के तो सुना नहीं सकते, तो आपको अपनी बात को बताना है तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी SOP में आपने क्या मैसेज भेजा था। तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो CANADA VISA कहीं नहीं गया, कोई घबराने या टेंशन लेने वाली ज़रूरत नहीं है। बेफिक्र होकर मई इंटेक के लिए अप्लाई करें और जैन के अपने रिजल्ट्स को रिसीव करें। CANADA में ओवरऑल अगर प्रोफाइल VISA सक्सेस रेट देखी जाए 2022 की तो वो 21 के मुकाबले बढ़ी है compare to number of applications. Refusal इसलिए ज़्यादा क्योंकि एप्लीकेशन ही 4.5 लाख से ऊपर गई, तो ओवरऑल refusal आई, वीज़ाज आए, बट नंबर्स में एप्लीकेशन रिफ्यूजल्स बहुत ज़्यादा दिखे हैं, इसमें कोई शक नहीं। बट आगे चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव चल रही हैं। PTE को लेके थोड़ा सिनारियो आजकल दोबारा टफ दिखने लगा है, बट उस पर मैं अभी कमेंट नहीं करूंगा, उसके लिए हम कुछ और दिन इंतज़ार करेंगे कि कैसा ट्रेंड रहता है, फिर उसके बारे में मैं ज़रूर आपको अपडेट करूंगा। आज के लिए इतना। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ब्रॉडवे की सर्विसेज लेना चाहते हैं, फेयर सर्विसेज लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप हमें हमारे ऑफिस में मिल सकते हैं जो कि पूरे नॉर्थ इंडिया में है। सो आप हमें जम्मू में, पंजाब के कई शहरों में, हरियाणा में, New Delhi, Netaji Subhash Palace and Ahmedabad Gujarat, इन सब जगह पे आप टीम से फिजिकली मिल सकते हैं। अगर दूर से हैं तो आप घर बैठे टीम के साथ ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि इस पर मैं एवरीडे लाइव सेशन करता हूं जिसमें आप आके अपने डायरेक्ट क्वेश्चन, डाउट्स, कंफ्यूजन्स मेरे साथ क्लियर कर सकते हैं। आज के लिए इतना। Thank you.
दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway immigration services से। ब्रॉडवे की तरफ से हमने स्टार्ट किया A2E academy, जो आपको IELTS coaching देगी घर बैठे। सो आपको कहीं ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं है। टीचर 1-to-1 आपके साथ लाइव बैठेंगे, आपके क्वेश्चन, डाउट्स, कंफ्यूजन और प्लस the training वो आपको घर पे प्रोवाइड की जाएगी। इमीडिएटली रजिस्टर्ड करें दिए गए नंबर पे 9216780780। Thank you.